हेलो, स्वागत है। ये समझ लीजिए कि इंटरव्यू का अगर दो चार साल के एक्सपीरियंस पे आप जा रहे हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगर इसको आप जो है कि नहीं बताते हो तो हो सकता है कि आप इंटरव्यू ना क्लियर कर पाओ। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप इसको जो है कि अच्छे से प्रिपेयर करके जाइए, ठीक है। इस वीडियो में तो मैं बस ओवरव्यू मतलब इसको मैं कवर करने वाला हूं, लेकिन इसको आप इन डेप्थ में पढ़ के जाएं तो बहुत अच्छी बात है। तो सबसे पहले अगर आपने जो है कि सॉलिड प्रिंसिपल को जो है कि बताया कि भाई ये एक डिजाइन प्रिंसिपल है, तो आपका सवाल दूसरा तुरंत बनता है कि डिजाइन प्रिंसिपल और डिजाइन पैटर्न में डिफरेंस क्या है। तो डिजाइन प्रिंसिपल ये होता है कि आप जो भी क्लास क्रिएट कर रहे हो ना, उस पर आप कोई रूल्स फॉलो कर रहे हो, ठीक है, कोई कंडीशंस फॉलो कर रहे हो, वो होता है आपका प्रिंसिपल। यानी आप उस पर जो है कि कोई रूल्स अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक Single Responsibility Principle जो होता है, आप किसी भी क्लास पे जब अप्लाई कर रहे हो तो वो जो है कि उस रूल को फॉलो करना चाहिए। डिजाइन पैटर्न क्या होता है कि ये एक तरीका होता है, ठीक है, आप उस तरीके को फॉलो करते हो और उस तरीके को फॉलो करने के लिए आप जो है कि पैटर्न बनाते हो। जैसे मान लीजिए कि आपका एम वी सी पैटर्न है, एम वी सी एक डिजाइन आर्किटेक्चरल डिजाइन पैटर्न है, ठीक है, तो यानी वो एक डिजाइन पैटर्न है, आप उसको जो है कि फॉलो करते हो, जिसमें आपका मॉडल होता है, कंट्रोलर होता है, व्यू होता है, वो दूसरी चीज होती है। तो ये क्वेश्चंस जो है कि इसको भी अगर आप जो है कि थोड़ा सा इन डेप्थ में प्रिपेयर करके जाएंगे तो बेहतर होगा। तो सॉलिड प्रिंसिपल का सबसे I mean definitely question यही आता है कि आप सॉलिड प्रिंसिपल के बारे में बताइए, तो आपको ये पांचों का पॉइंट ही जो है कि आपको बताना है, ठीक है। यानी जो सॉलिड है ये इन्हीं का फुल फॉर्म है। एस जो है कि सिंगल रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, ओ जो है ओपन क्लोज होता है, एल जो है लिस्क ऑफ सब्स्टिट्यूशन होता है, आई जो है इंटरफेस सेग्रीगेशन होता है, डी जो है Dependency Injection होता है। तो सबसे पहला Single Responsibility Principle ये क्या होता है? तो बेसिकली इस पे जो है कि हम बताते हैं कि अगर हम कोई क्लास क्रिएट कर रहे हैं तो उस क्लास की जो है ना रिस्पॉन्सिबिलिटी बस उस क्लास से रिलेटेड ही होनी चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि मान लीजिए आपने एक पर्सन क्लास बनाया और पर्सन से जो है कि आप मेल वगैरह सब कुछ भेज रहे हैं उसी क्लास में, ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे जो है कि एक आ, आपने क्लास जो बनाया है वो क्लास जो है कि जिस चीज के लिए बना है वही चीज फॉलो करना चाहिए, ठीक है। दूसरा होता है Open Close Principle. ये बहुत ही कंफ्यूजिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। यहां पे कहते हैं कि आपने जो क्लास बनाया है वो जो है एक्सटेंड होने के लिए, यानी जो है कि अगर आप उसको जो है कि नया फीचर्स उसमें कुछ अगर आप ऐड करना चाहते हो तो उसके लिए वो ओपन हो, यानी आप उसमें जो है कि नए फीचर्स वगैरह ऐड कर सकते हो, लेकिन क्लोज फॉर मॉडिफिकेशन, आप उसको मॉडिफाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। अगर मान लीजिए कि आपको कोई नया फीचर्स आता है और उसके लिए अगर आपको मॉडिफाई करना पड़ता है तो आपका जो है कि ये open close principle fail हो जा रहा है, ठीक है। तो ये बहुत कंफ्यूजिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको भी मैं कहूंगा कि आप जो है कि इन डेप्थ में देख कर जाएं। दूसरा क्वेश्चन आता है लिस्क ऑफ सब्स्टिट्यूशंस। ये समझ लीजिए कि इंटरव्यूअर का सबसे फेवरेट क्वेश्चन है और सबसे आसान है लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बेसिकली इसमें होता है क्या है कि आपके पास एक पेरेंट क्लास होती है, एक चाइल्ड क्लास होती है। अगर मान लीजिए कि पेरेंट क्लास के पास एक ऐसा मेथड है जो चाइल्ड क्लास में नहीं है तो इस केस में ये फेल हो जाता है। जैसे मान लीजिए कि एक बर्ड क्लास बनाते हैं पेरेंट क्लास, और एक पेंगुइन बनाते हैं चाइल्ड क्लास, और बर्ड क्लास में आपका एक मेथड है फ्लाई, और चाइल्ड क्लास में वो आप उस मेथड को इंप्लीमेंट नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि पेंगुइन फ्लाई नहीं कर सकता, मतलब पेंगुइन उड़ता नहीं है, राइट। तो यहाँ पे ये फेल हो जाता है। अगर पेरेंट क्लास को यूज करके आपने पेंगुइन का रेफरेंस यूज किया और पेरेंट डॉट फ्लाई आपने कर दिया तो ये फेल हो जाएगा। तो यही कहता है लिस्कोव सब्स्टिट्यूशन कि ये फेल नहीं होना चाहिए। अगर पेरेंट में आपका जो भी आपने मेथड वगैरह मतलब क्रिएट किया है वो सब का सब जो है कि चाइल्ड में होना ही चाहिए, ठीक है। दूसरा जो है कि इंटरफेस सेग्रीगेशन। तो बेसिकली इंटरफेस सेग्रीगेशन ये कहता है कि आपका क्लास जो है ना वो जो है कि इंटरफेस के थ्रू सेग्रीगेट होना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि आपका एक यही इसी एग्जाम्पल को अगर हम लेते हैं कि बर्ड क्लास है, उस बर्ड क्लास में एक फीचर होना चाहिए फ्लाई, ठीक है। तो फ्लाई अगर हर क्लास में नहीं हो सकता है तो उसको आप इंटरफेस से सेग्रीगेट कर दीजिए, और जो क्लास उड़ सकता है उसको आप ऐड कर लीजिए, जो क्लास नहीं उड़ सकता उसको मत ऐड कीजिए। तो यही होता है इंटरफेस सेग्रीगेशन। Dependency Injection, ये सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे आसान लेकिन सबसे कंफ्यूजिंग वाला टॉपिक है, ठीक है। ये क्वेश्चंस मतलब डेफिनेटली अगर सॉलिड प्रिंसिपल की बात होती है तो Dependency Injection जो है क्वेश्चन तो उठता ही उठता है। तो Dependency Injection में क्या होता है कि अगर किसी क्लास में आपने कोई इंस्टेंस जो है कि डायरेक्टली मतलब आप वहां पे इंस्टेंशिएट कर रहे हो, क्लास के अंदर ही अगर आप उसको इंस्टेंशिएट कर रहे हो तो वो जो है कि टाइटली बाउंड है, ठीक है। तो उसको आपको डीकपल करना है। तो डीकपल कैसे करेंगे आप? रन टाइम में उस इंस्टेंस को जो है कि लोड करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए बेसिकली आप क्या करते हो, कंस्ट्रक्टर में या फिर मेथड में या फिर किसी पब्लिक प्रॉपर्टी में जो है कि उस क्लास का रेफरेंस देते हो या फिर इंटरफेस का रेफरेंस देते हो और रन टाइम में जो है कि उसको आप लोड कर लेते हो। तो ये होता है Dependency Injection, ठीक है। तो सॉलिड प्रिंसिपल को तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप काफ़ी डेप्थ में पढ़ के जाइए। ये तो मैंने बस ओवरव्यू जो है कि आपको बताया है कि ये सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अक्सर करके मतलब मैंने तो अट्ठानवे परसेंट इंटरव्यू में जो है कि इस क्वेश्चन को फेस किया है, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अब मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ।